जैए श्री गरिशाहिनमा दोस्तों स्वागित है आप सभी का धर्मा लाइफ पर मैंने हराजपुद हर दिन की तरह लेकर आई हूँ आपके लिए आज का राश्री फल्ट बताओंगे आपको आपका दिन कैसा बीटेगा क्या कुछ होगा खास सारी बाते करेंगे लेकिन सबसे पहले जिल लोगों का आज बोध्य है अनिवर्सरी है कोई खास दिन है आज के दिन की धेर सारी शुव काम नाई साथ ही आज का दिन बहुत ही स्पेशल होने वाला है आज है चैत्र अमवस्या तो आज के दिन कुछ कारे ऐसे किये जाते हैं जिनसे के पित्रों का आश्रवाद आपको बहुत ही जल्द मिल जाता है साथ ही साथ अमवस्या के दिन कुछ ऐसे भी रेमिडीज है जिने करने से अगर आपके चार्ट में प्लानेट्स जो हैं आपको अश्रु प्रभाव दे रही हैं अभी सही नहीं पोजीशन पे हैं तो उनसे भी आपको अच्छे परणाम मिलने लगते हैं तो यह उपाई मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी लेकिन पहले जान लेते हैं आज क के पंचांग पर यह तो हमने जाना कि आज का पंचांग क्या है अब बारी आपके राशी फलकी शुरुआत करेंगे पहली राशी के साथ मेश राशी आज का दिन बेहत खास होगा मेश राशी वालों के लिए काम के अधिक्ता तो रहेगी लेकिन काम को आप इंजॉय सोर्स ऑफ इंकम बढ़ाने के लिए आज किसी खास से बाची कर सकते हैं वहीं आज के दिन इस राशी वालों को यात्रा के योग हैं यात्रा आपकी सफल रहेगी साथी साथ पारिवारिक जीवन में किसी छोटी से बात को लेकर मतभेद होने के आसार दिख रहे हैं कोशिश करें चोटी-चोटी बातों को इग्नोर करें सिहत के लिए हाज से आज के दिन महिलाओं को विशेश तौर पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है कुछ महिलाओं को जो है आज के दिन बॉड़ी के लोवर पार्क में हेल्थ इशूस जो है आसकते हैं तो थोड़ा सा ध्या के तौर पर मैं आपको दोंगी पांच में से चार स्टार विशब राशी वालों के लिए आज का दिन मिला जुला है चीज़े आपके कुछ पक्ष में रहेंगी कुछ आपके पक्ष में नहीं रहेंगी करना क्या है शांत रहना है ज्यादा बड़ बोलापन दिखाने से पाटनर की हेल्थ का महा उपाए दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं आज के दिन शिवजी की पूजा जरूर करें लखी कलर आपके लिए उरड है लखी नंबर की बात करो है वन और भाग स्टार के तौर पर में आपको दूंगी पांच में से साड़ही तीन स्टार मिथुन आज के दिन थोड़ा सा ध्यान देना होगा बॉड़ी के आपके बैक साइड में कुछ र्टिशूडे हो सकते हैं, गाड़ी या फिर चलाते हैं थोड़ा सा कार भाइक स्टोफबे के जरूलिजैंच पैसे थूजोड़ा की चया दिन कोई आपको पैसा अओर पैसा उधार म जरूर दीजिए आपके लिए महा उपाई दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज कोशिश करें किसी जरूरत मन को एक वक्त का खाना जरूर खिलाएं लाकी कलर आपके लिए आज है गुई लाकी नंबर की बात करूँ है टू और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दू लोग आपकी तारीफ करेंगे साथ ही साथ आज के दिन छोटी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं खान-पान संबंधी सावधानिया बरती है और आज के दिन जिलोगों की पहले कोई सौचरी हो रखी थी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कोशिश करें कि बाहर जादा ना नि लगी रंबर की बात करूं है टू और भागस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगे पांच में से साथ ही तीन स्टार सिंग राशी सिंग राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत ही फाइदेमंद रहने वाला है किसी थर्ड परसन से बातशीत करके आज अपने काम में अच्छा करने की कोशिश करेंगे साथ ही साथ किसी की सज्जिशन से आज काम बनेगा तो आख और कान खुले रखिएगा बिजनस करने वालों को आज के दिन किसी महिला से मदद मिलने वाली है साथ ही साथ पारिवारिक जीवन में धार्मिक कारिया हो सकते हैं यानि फैमिली लाइफ में आज के दिन धर्म करम की चीज़ें होने वाली है पूजा पाठ इत्यादी हो सकता है साथ ही साथ आज के दिन कुछ लोग जो है अपने फैमली के साथ थोटी दूरी की यात्रा पर भी जाने वाले हैं सिंगल लोगों को आज के दिन दिल लगी करने से बचने की जरूरत है मैरेड है तो आज के दिन future planning के बारे में आज अपने partner से deep discussion करने वाले हैं हेल्थ के लिहाद से आज के दिन गले से जोटी दिक्कते आने वाली हैं सबलके रहिएगा पैसे आज किसी को भी ऐसे बिना सोचे समझे मत दीजे ना ही फिजूल की जगे पे आज खर्च कीजे क्योंकि आने वाला समय आपके पैसे के लिहाद से थोड़ा कष्ट दायक होने वाला है महा उपाई दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं धोले बाबा की पूजा करें आपके लिए lucky color white है lucky number की बात करो है 2 और भाग स्थार के तौर पर मैं आपको दूगी 5 में से कन्या राशी कन्या राशी वालों के लिए आज का दिन मध्यम फल्दाई है फामली के साथ time spend करेंगे दिन का उत्राथ थोड़ा tough है बोजल सा लगेगा बहुत ही heavy feel करेंगे किसी पुरानी बात को लेकर आज sad हो सकते हैं लेंदेन सम्मंदी सावधानी बरतने की जरूरत है साथ ही साथ आज के दिन किसी भी कानूनी पचड़े में फसने से बचना है तीसरे की किसी third person की चीजों में घुसने से बचना है अगर आपका उससे लेना देना नहीं है आज दूर रही है नहीं तो आज आप जो है टू और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़ ही स्टार तुलाराशी तुलाराशी वालों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा काम से जुड़े हुए आपको फाइदे मलने वाले हैं यानि कि अगर प्रमोशन चाहते थे आप चाहते थे ट्रांसफर हो जाए तो आपको इस से रिलेटेट गुड़ निउस मिलने को है बिजनस करने वाले लोग खासतोर पर वो लोग जो लकडी से जुड़ा हुआ बिजनस करते हैं आज के दिन कोई नई डील में हाथ आजमाएंगे आप और वो डील आपकी बहुत ही फाइदे मन्द रहेगी सेहत का ध्यान देना है सांथी सांथ आज के दिन कुछ लोगों को जो है अपने घर वालों से ताने सुनने पड़ सकते हैं घर वालों की नजरों में आज आपकी एमज थोड़ी खराब हो सकती है तो जो भी बोले सोच समझ कर बोले जो भी decision ने ये ध्यान रखे कि सब के favor में हूँ ऐसा नहीं कि आप खुद को center में रखे ही सारे decisions लेंगे तो आज के दिन आपको लेने के देने पड़ सकते हैं सांथी सांथ घर में अगर कोई बुजर्ग है तो उनकी भी सिहत का ध्यान दीजें उनकी सिहत विगड़ सकती है आपके लिए महा उपाए क्या है दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज कोशिश करें कि आप माभगवती की पूजा जरूर करें लगी कलर आपके लिए रेड है लगी नंबर की बात करूँ है टू और भागस्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से चार स्टार व्रिष्यक्राशी वालों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा काम में मल लगेगा सांती सांत आज के दिन परिवार के साथ भी अच्छा समय बिताएंगे चीजें आपके मन के मताबिक बीचने वाली है दिन के जो है second half में यानि के अंयकि दिन के उत्तधार धम्हे आज आप कही मंदर या किसी धारमे के स्थल पर जा सकते हैं आज के दिन किसी खुश्खबरी के भी मिलने का जो है आप इंतजार कर सकते हैं क्योंकि आज चात्रों के लिए दिन वेहत अच्छा है आज के दिन अपने साथ काम करने वाले सहकर्मी कली को आज अपनी कोई खास बाते अपनी सीक्रेट्स शेर कर सकते हैं लेकिन ध्यान रही ऐसा ना हो कि आपकी बाते आपके रास जो है वो खुलने का डर हो सकता है तो बाते बताईए लेकिन फिल्टर करके थोड़ा सा ध्यान बाकि आज यात्रा के भी योग बना है, यात्रा आपके लिए सफल दायक नहीं रहेगी, साथ ही साथ आज के दिल, अगर आप कोई भी काम करते हैं, तो अपको ध्यान देना है कि वो प्री प्लाइन हो, यानि कि आप पहले से उसकी प्लानिक करें, अचानक से गर कोई काम करना सकती है, तो ये ध्यान देना होगा, महा उपाई, दिन को अच्छा बनाना चौहते हैं, तो आज के दिन बड़ो के आशिरवात से दिन की शुरुवात करें, लखी कलर, आज के दिन है, आपके लिए गोल्डन लखी नंबर की बात करो है, तो और भाग स्टार के तौर पर मै आपको दूगी पांच मते, चार्ज डार, मकराशी, तालमेल काफी अच्छा रहेगा, काम की जगर पे आपकी इमानदारी, आपके काम की तारीफ होगी, साथ ही साथ आज के दिन घर में रख रखाओ को लेकर आज कुछ चोटी सी, इस तरीकी की चोटी चोटी चीजों को ल आप ज़्यादा गुस्से में या डांट के नहीं समझा पाते हैं, सिहत के लिए हाद से देखें, तो आज के दिन जो लोग 32 से लेकर और 43 के बीच है, इस एज ग्रूप के बीच के लोगों के हेल्थ में आज बदलाव है, सिहत का ध्यान देना है, आज के दिन आप अपने ओफिस के किसी सीनियर या आपने साथ काम करने वाले की चुगली करते हुए पकड़े जाएंगे, तो पॉलिटिक्स बाजी से भी बचना है, और एक और खास चीज आपके लिए आज ये कि किसी भी महिला का दिल न दुखाए, महा उपाय जान लेते हैं, तो दिन को बहुत बनाना चाहते हैं, तो ओम हन हनुमते नमा, समंत्र का आपको उचारन करना है, लखी कलर ओरेंज है, लखी नंबर की बात करो है टू, और भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच मिसे, चार्ग स्टार कुम्भिराशी, कुम्भिराशी वालों के लिए दिन आज मिला जुला है, हाला कि काम का बोज तो रहेगा, लेकिन काम को आप enjoy भी करने वाले हैं, आज काम की तारीफ भी होगी, जो लोग job सर्च कर रहे हैं, नई नौकरी की तलाश में हैं, आज आपको भी good news मल सकती है, family क की बात कर लेते हैं, तो single लोगों को आज के दिन, किसी से भी बहस बाजी करने से बचना है, marriage जो है, आज अपने partner की health का ध्यान दीजिएगा, साथी साथ partner की family में भी आज के दिन कुछ issues होंगे, जिसको solve करने में आपकी भी, जो है, आपको महनत करनी पड़ सकती हैं, शक्क के साथ थोड़ा समय बिताएं, जो भी आपके घर के बड़े हैं, जो अनुभवी हैं, उनके साथ टाइम जरूर बिताएं, बाकि आज के दिन, खेलकूद के दौरान भी सावधानी बरत्मी होगी, चोट लगने की संभावना दिख रही है, पैसे की बात की जाएं, तो आज की कलर ग्रीन है, लकि नंबर की बात करूँ है, बन और भागिस्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से चाल स्टार, मीन राशी, मीन राशी वालों के लिए आज दिन खुश खबरी लेकर आ रहा है, यानि कि आज गुड न्यूस मिल सकती है, साथ ही साथ आज के दिन बिछडे रिष्टे भी जोड़ने वाले हैं, वो लोग जिनसे आप बातशीत बंद कर चुके थे, वो लोग जिनसे आपका कनेक्शन टूप चुका था, वापस आपकी लाइफ में आएंगे, दिन के उतरार्ध में आप कहीं यात्रा के लिए जा सकते हैं, छोटी द और पर मैं आपको दूगी पांच में से, चार्ल्स टार्ड, तो जाना हमने कि आज का दिन सभी बारराशी वालों के लिए कैसा रहेगा, उमीद करते हैं यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, अब जाते जाते आपको देकर जाते हूँ, आज है चैतर अमवस्या तो इस से जुड़ा हूआ एक महा उपाए, चैतर अमवस्या के दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं, हम अमवस्या के दिन अपने पित्रों के नाम से दान करते हैं, तो आज के दिन, और कहते हैं कि पित्र जो है, अगर उन वो खुश रहेंगे तो आपके जीवन में समस्याए न कीजिए साथ ही साथ आज के दिन पक्षियों को दाना भी आपको जरूर देना है तो यह दो कारी कीजिए यानि किसे जरुतमन को एक समय का खाना खिलाई और पक्षियों को दाना डालिए आपके पित्र खुश रहेंगे आपके चार्ट में जो भी प्लैनेट अनस्टेबल है स्टेबल हो जाएंगे और कल शाम पांच मुझे आपके साथ मैं यहीं मिलूंगी धर्मा लाइफ पर तब तर खुश रहें खयाल रखें और साथ ही साथ आपको करना क्या है आपको इस वीडियो को लाइक और शेयर करना है